आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं गरीब हूं, मेरे माँ बाप मुझे गरीब पैदा किए, तो भाई ये माइंडसेट आपका तो नहीं है। मैं आपको सात क्वालिटीज बताऊंगा जिससे आप ये पहचानें, ठीक है। ये है बिल गेट्स, क्या बात है, कानपुर में रहने वाले बिल गेट्स और लखनऊ में रहने वाले डोनाल्ड ट्रंप, है ना। बिल नहीं छोड़ो, अच्छा कोई सरनेम नहीं लगाऊंगा मैं, है ना, <laughs> रहने दो, बवाल ववाल हो जाएगा फर्जी का। और ये देखो, ये असली है। तो इन दोनों में क्या फर्क है? ये एआई जनरेटेड है मेरे भाई, ठीक है। इन दोनों में क्या फर्क है बात करेंगे, Poor mindset और rich mindset. लेकिन उससे पहले बात करेंगे science of dealing with toxic people. देखिए, आप भी बहुत अमीर हो सकते हो, दिमागी रूप से अमीर हो तो मजा आ जाएगी, क्योंकि इसमें मैं पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स, रिलेशनशिप टॉक्सिसिटी और विनिंग साइकोलॉजी में बात करूंगा। Human psychology, behavioural psychology, neuro science psychology, साथ ही साथ क्लिनिकल साइकोलॉजी की बात करेंगे। एक अक्टूबर को क्लास शुरू होगी, पच्चीस तक की सेल है दोस्तों। दू-, दूसरा बैच चाहिए, यानी कि इसको हम कल ही जो है वो खत्म कर देंगे। ओके, तो rich mindset versus poor mindset. तो सबसे पहले हम क्या देखने वाले हैं, जो गरीब होते हैं <laughs> मतलब जिनकी मानसिकता की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पे, जरूरी नहीं है कि हो सकता है कि इंसान बहुत अमीर हो लेकिन उसकी मानसिकता गरीब हो, हो सकता है कि इंसान बहुत गरीब हो लेकिन उसकी मानसिकता अमीर हो। ऐसे लोग ही सक्सेस। बिल गेट्स ने बोला था ना कि भाई देखो, गरीब अगर आप पैदा हो रहे हो तो उसमें आप कुछ नहीं कर सकते, लेकिन अगर आप गरीब मर रहे हो तो वो आपकी दिक्कत है, वो आपकी गलती है, ठीक है। तो हर कोई चेंज कर सकता है। और आपको बता दूं कि लोगों ने चेंज किया है। लोग पैदाइशी अमीर कोई नहीं था इस दुनिया में, हर किसी ने मेहनत करके अपने टैलेंट पे, बल पे ही बनाया। रतन टाटा कि अगर आप फोर फादर्स पे जाएंगे तो कहीं से शुरुआत हुई है उनकी, और जहां से शुरुआत हुई है बहुत ही हम्बल शुरुआत रही। धीरू भाई अंबानी के भी पास बहुत पैसा नहीं था, अडानी तो स्कूल ड्रॉप आउट। तो आप समझिए इस बात को। तो सबसे पहले तो जो जिनकी गरीब मानसिकता होती है वो बहुत ज्यादा नॉस्टैल्जिक होते हैं। नॉस्टैल्जिक होनी बड़ी बात, अच्छी बात है, मैं भी बहुत ज्यादा हूं, बट यार मैं पुराने दिनों को बहुत मिस कर रहा हूं यार। याद है हाथ में हाथ डाल के तुम्हारे साथ जब घूमते थे कितना मजा आता था। बे यार जाओ आगे बढ़ो भाई, हो गया, ठीक है। वहीं अमीर लोग वो प्रेजेंट पे रहते हैं, वो भी ऐसा नहीं है मैं ओल्ड डेज को करेंगे बट उसमें घुसे नहीं रहते हैं। इसका ये भी आप ऐसे कह सकते हो कि बहुत ज़्यादा कई बार लोग रिग्रेट करते हैं कि काश मैंने ये कर लिया होता, काश वो कर लिया होता। वहीं जिनकी अमीर मानसिकता होती है वो क्या करते हैं, भाई जो हुआ सो हुआ। याद रखिएगा, पेन तब तक आपकी ज़िंदगी में रहेगा जब तक वो आपको पूरी तरीके से सिखा नहीं देता। एक बार पेन आपको सिखाएगा ना, उसके बाद ही वो आपका पीछा छोड़ता है, जब तक आप पूरी तरीके से सीख नहीं जाते। तो वो कभी रिग्रेट नहीं करेंगे, वो प्रेजेंट में रहेंगे कि भाई इस समय जो है मेरे पास मुझे वही करना है, इस समय क्या है मेरे पास और जितना है वो बहुत है मेरे पास। तो एक उनका पॉजिटिव इंटेंट जो है वो होता है। अगला, फियर ऑफ मिसिंग आउट। हमेशा इनको ये डर लगता है कि यार कहीं ऐसा ना हो कि मैं मिस आउट हो जाऊँ हर एक चीज में। ये नेगेटिव पहले सोचते हैं, अगर मैं कुछ कर रहा हूं यार क्या मैं पीछे रह जाऊंगा, मुझे फेल होना निश्चित है, ये चीज सक्सेस नहीं होगी। बल्कि जो कॉन्फिडेंट लोग होते हैं, जो जिनकी मानसिकता अमीरों वाली होती है, वो हमेशा अपनी गलतियों से सीखते हैं। ये लोग कभी एक्सेप्ट करने के लिए तैयारी, क्योंकि फियर है तो एक्सेप्ट नहीं करेंगे ये, ठीक है कि नहीं यार ऐसा कुछ नहीं है, वही आखिरी चीज थी, ये गलती करेंगे। भाई थॉमस एल्वा एडिसन, उसकी फैक्ट्री जल गई, वो हंस रहा है, समझ रहे हो। टेस्ला को मार के भगा दिया जाता था हर जगह से, हर जगह, क्योंकि उन्होंने थॉमस एल्वा एडिसन तो दुश्मनी ले ली थी, लेकिन फिर भी वो बंदा लगा रहा, उनका ऐसा माइंडसेट था। तो बात इतनी सी है, बी आर अंबेडकर को बोला जाता था जाके क्लास के बाहर रहो, बट वो लगातार सीख रहे थे और अपनी गलतियों से सीख रहे थे कि मुझे अगली बार ये चीज नहीं करनी है, अच्छी बात है मैंने गलती की। तो इसीलिए अगर आप गलती कर रहे हो और अगर आप उसी गलती पे रुक गए हो, गरीब मानसिकता है, अमीर बनो। अगला देखो, सबसे बड़ी बात यह है कि एक यहां पे जो सबसे गरीब, गरीबों में गरीब मानसिकता है, उनको लगता है कि जो अमीर होते हैं ना वो शैतान होते हैं, पैसा कमाना बुरा है, खुद फक्कड़ जिंदगी भर रहे हैं, है ना, एक पैसा तुम्हारी औकात नहीं कमाने की, और तुम बोल रहे हैं अमीर ये अमीर वो। भाई आज टेन परसेंट लोग रूल कर रहे हैं पूरी दुनिया को, लेकिन वो टेन परसेंट क्यों रूल कर रहे हैं कभी आपने सोचा है? क्योंकि वो डिजर्व करते हैं, समझ रहे हो, वो अपनी मेहनत से, अपनी काबिलियत से यहां तक पहुंचे हैं। मार्क जुकरबर्ग पांच साल की उम्र में ही उन्होंने मेहनत करना शुरू कर दी थी, कैलकुलेटर बना दिया था अच्छा खासा। स्टीव जॉब्स ने कितना कुछ झेला है तब जाके एप्पल खड़ा हुआ है। तो जो अमीर है ना, आज अगर अंबानी नहीं होते ना तो मैं यहां लेक्चर नहीं कर रहा होता ना, आप सोच सुन रहे होते, ठीक है, कोई नहीं, कुछ भी नहीं होता। कितने लोग यूनिकॉर्न हो गए, कितने लोगों की जिंदगी बदल गई मुकेश अंबानी की वजह से, जियो की वजह से। मुझे मुझे अभी भी याद है, ढाई सौ रुपए का दो GB recharge, three G speed, three G क्या टू जी स्पीड, बीस के बी पी एस भी आ जाती थी तो मैं खुश हो जाता था, वाह क्या बात है। आज हर कोई अपने यहां वाईफाई लगवा रहा है। तो एक चीज हमेशा समझो कि जो अमीर होते हैं वो लोगों की मदद करते हैं, और जो गरीब वो क्या कहेंगे, नहीं अमीर शैतान है, सारी प्रॉब्लम्स अमीरों की वजह से है। तुम भी उतनी मेहनत करके अमीर बन जाओ, हालात तो वैसे ही रहेंगे, ठीक है। अगला, हर वक्त कंप्लेन, हर एक चीज में कंप्लेन इनकी होती है, ऑलवेज दे कंप्लेन कि नहीं गलत है, ये ऐसा नहीं होना चाहिए, मेरी जिंदगी खराब है, मेरे साथ ही क्यों ऐसा हो रहा है। अमीर को आप कभी कंप्लेन करते हुए देखेंगे ही नहीं, उनकी मानसिकता ही वैसी होती है कि भाई क्या कंप्लेन करना, ये है हुआ ठीक है, गलती मेरी है, मैंने ये किया होगा, कोई बात नहीं, चलो ठीक है हुआ, आगे बढ़ो। क्या करोगे आप?
शाहरुख खान की जिंदगी बहुत ही ज्यादा, वो बंदा, मतलब मैं अगर किसी को सोचता हूं तो शाहरुख खान की लाइफ एक बहुत ही डिप्रेसिंग लाइफ रही है। वो बंदा आज यहां पे खड़ा है, वो वाकई में बादशाह है शाहरुख खान। कैसे आप सोच सकते हो कि एक 16 साल का लड़का जिसके पिताजी के पास इतना कर्जा, उसके पिताजी 16 साल उसको छोड़ के कैंसर, उसकी डेथ हो जाती है। एक बहन, एक मां, मां ने कर्जा लिया पढ़ाने के लिए, 10 साल 9 साल बाद उसकी मां की भी डेथ हो गई डायबिटीज से, परेशान, उसकी बहन डिप्रेशन में, और वहां से वो बंदा उठता है, मेहनत करता है। तो बात यह है, डू नॉट कंप्लेन, क्योंकि जिंदगी ऐसी ही रहने वाली है। कंप्लेन करने से कुछ सही नहीं होगा, इंस्टेड चेंज करो, ओके, जरूरी है ये। अगला सबसे बड़ी बात यह है कि ये कभी सीखते नहीं है, बहुत ही ओवर कॉन्फिडेंट रहते हैं कि हाँ मुझे आ गया, मैं यही हूं, तो प्रॉब्लम होती है। और आज भी वॉरेन बफे हर हफ्ते हर दिन 200 वर्ड्स पढ़ते ही, पढ़ते ही पढ़ते हैं, ठीक है। बिल गेट्स हर हफ्ते एक किताब खत्म करते हैं, मार्क जुकरबर्ग महीने में 2 किताब खत्म करते हैं। They always learn. Jeff Bezos पढ़ाई के बिना उनका दिन नहीं जाता। एलॉन मस्क से पूछा, मस्क से पूछा कि आपने रॉकेट बनाना कैसे सीखा, बोला पढ़ के, किताबें पढ़ के। तो ये हमेशा सीखते रहते हैं, always they keep on learning. जो रिच पुअर वाले क्या है, छड़ क्या पढ़ लिख के करना, क्या किताब, क्या करूंगा मैं किताब पढ़ के, क्या फर्क है, मुझे तो व्लॉग देखने हैं भैया, व्लॉग देखूंगा मैं, ये चीज है। उसके बाद दे डू नॉट इन्वेस्ट, याद रखिएगा। देखो एक थोड़ा सा ये होता है कि एक तो इन्वेस्ट नहीं करते, इनको डर लगता है, कैलकुलेटेड रिस्क ये कभी लेते नहीं है, और ये हमेशा अपने कंफर्ट जोन में रहते हैं। आपने, मैं खुद ऐसे, एक मेरा एक दोस्त था, मुझे याद है, और ही, ही वॉज हाईली टैलेंटेड, वो इतना टैलेंटेड लड़का था, मुझे लगता था यार ये बंदा बहुत टैलेंटेड है, बट वो बहुत नेगेटिव था हद से ज्यादा, और वो बहुत डरता था। यहां से पैसे की बात नहीं, हर चीज टाइम इन्वेस्ट करने में डरता था, पैसा तो था भी नहीं, आ, अपनी प्रोडक्टिविटी इन्वेस्ट करने में, हर चीज इन्वेस्ट, जैसा चल रहा है वैसे ही चलने दो, और आज वो कहीं नहीं है। तो वही बता रहे कि do not afraid to invest, अपना टाइम भी इन्वेस्ट करो, अपनी प्रोडक्टिविटी भी इन्वेस्ट करो, खुद को इन्वेस्ट करो, पैसे हैं कैलकुलेट करके इन्वेस्ट करो, बहुत ज्यादा जरूरी है। और जो, अ, अमीर लोग होते हैं वो पैसे से पैसा बनाना जानते हैं, पैसे से पैसा बनेगा, इन्वेस्ट करो, ऐसी जगह इन्वेस्ट करो कि पैसा निकले, खूब बढ़िया। वॉरेन बफे को 40 साल बाद, 40 साल बाद उनकी वेल्थ क्रिएट हुई है, लॉन्ग टर्म गेम खेला उन्होंने। और आपको बता दूं कि एक और बहुत बड़ी चीज है कि इनके पास एडिक्शन बहुत जल्दी होता है, बैड हैबिट्स का पुलिंदा, जो गरीब मानसिकता जिनके पास होती है ना, और ये हर एक चीज को जस्टिफाई करते हैं। मैक्सिमम आप एंटरप्रेन्योर्स को देखिए, वो शराब नहीं पीते, सिगरेट नहीं पीते, बहुत हेल्दी रहते हैं, वो सुबह जल्दी उठते हैं, मैक्सिमम अमीर लोगों को। तो आप वो करो ना, वो आदतें डालो अपने अंदर।
एंड लास्ट, फियर्स चेंज, कभी भी दे ऑलवेज डर लगता है, वो चेंज नहीं चाहते कि जैसा चल रहा है वैसे ही चलने दो। ये एक्शन लेते हैं जो अमीर लोग होते हैं कि भाई एक्शन लो, जैसा चल नहीं रहा है बस तुरंत एक्शन लो, ये इतना टाइम नहीं है मेरे पास, हर एक चीज का सोल्यूशन है, प्रॉब्लम का सोल्यूशन लगाते हैं, लगातार सोल्यूशन निकालते रहते हैं ये, और जिसकी वजह से अमीर होते हैं। तो अब आप बताइएगा, अब आप बोलेंगे सर मिक्स है मेरे में, भाई सभी में ही मिक्स होती है, टेंशन लाने की बात नहीं है, but just that positive intent चाहिए। अगर आप सार देखो ना तो disciplined, hard work and positivity कमाल कर देगी आपको। ओके, बाकी आप हमारे कोर्स को जरूर अवेल करो। Thank you so much.